Hello friends, welcome back, स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और USOIL में क्या टारगेट रह सकते हैं और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट डाल रही हैं इन दोनों के ऊपर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 25 September 2023 को यानी कि मंडे को क्या रह सकता है क्रूड ऑयल और USOIL में। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो पिछले टारगेट्स दिए थे आपको उनका क्या रहा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले हमारे जो मूव हैं वो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ से ये नीचे को पहले को आया, हमारे ये इस लेवल तक आए और उसके बाद वापस ये ऊपर की ओर को यहाँ तक हमारे इन लेवल्स के तक इन्होंने अपना टारगेट्स अचीव करे और उसके बाद ये वापस नीचे की तरफ को यहाँ पर गया है। तो यहाँ पर जो ये डाउन साइड को थोड़ा सा यहाँ पर मूव आया है उसका रीज़न एक ये भी है कि अगर हम टेक्निकली देखें तो ये लेवल जो है काफ़ी अच्छा रेसिस्टेंस का लेवल इसे बना हुआ है। पहले भी यहाँ पर रेसिस्टेंस मिला हुआ है इसे यहाँ पर, उसके बाद इसे तोड़ा इसने हालांकि, लेकिन ऊपर गया और उसके बाद वापस यहाँ पर नीचे आया और फिर इसे यहाँ पर भी रेसिस्टेंस मिला, फिर यहाँ पर रेसिस्टेंस मिला, फिर उसके बाद यहाँ पर भी रेसिस्टेंस मिला और यहाँ पर भी। तो ये जो एरिया एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस की तरह काम कर रहा है इस समय और उसकी वजह से भी यहाँ पर गिरावट हमें देखने को मिल रही है। जैसे ही इस लेवल पर टच कर रहा है उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद यहाँ पर नीचे की ओर को ये गिर रहा है। एक तो ये चीज़ है, लेकिन इसके अलावा जो फंडामेंटली चीज़ें हैं वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पर सबसे पहले जो न्यूज़ है वो ये है कि जो यहाँ पर शटडाउन आने लगा है, ये ये शटडाउन आने से पहले यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर की ओर को मूव आया था। जब ये थोड़ा सा मूव ऊपर की ओर आया था तो उसका रीज़न मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था और वही रीज़न है कि ये यहाँ तक पहुँच रहा है। और वो है जो फ़िलहाल अभी रशिया ने जो बैन लगाया है यहाँ पर जो डीजल है उसके ऊपर भी और गैसोलीन के ऊपर भी। अब इन दोनों के ऊपर बैन जो लगाया गया है उसकी वजह से सप्लाई इनकी कम होगी और उसकी वजह से यहाँ पर ही ऊपर की ओर को यहाँ पर गए हैं। लेकिन जो कुछ रिपोर्ट्स आ रही हैं वो ये कह रही हैं कि ये जो बैन है वो ज़्यादा देर तक रशिया नहीं लगा पाएगा और मैक्सिमम वन मंथ तक ही लगा पाएगा। इसके बाद जो है ये वापस बैन कम हो जाएगा। तो वो चीज़ थोड़ी सी यहाँ पर नेगेटिव चली गई, जो कि यहाँ पर लग रहा था कि सप्लाई का बहुत ज़्यादा यहाँ पर कंसर्न रहेगा, लेकिन अब एजेंसीज कह रही हैं कि ऐसा नहीं होगा, कुछ ये टेम्परेरी है। तो उसकी वजह से वो भी एक गिरावट का यहाँ पर कारण बना। लेकिन उससे भी बड़ा जो कारण यहाँ पर बना गिरावट का वो ये है कि जो डाटा आया है मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का जो डाटा आया है यूनाइटेड स्टेट्स का, वो कम आया है। और बाकी और भी कंट्रीज, क्योंकि आपको बताया गया था पिछली वीडियो में, मैंने आपको बताया था कि काफ़ी सारी कंट्रीज़ का पीएमआई का डाटा आना है और अगर देखा जाए तो पीएमआई का डाटा जो है अच्छा नहीं आया है, कुछ मिक्स सा रिएक्शन आया है, बहुत बढ़िया भी नहीं आया है। और ऊपर से हॉकिश स्टेटमेंट्स दे चुका है फेड, उसने ये कह दिया है कि और ज़्यादा इंटरेस्ट रेट हाइक किए जाएंगे।
क्योंकि इन्फ्लेशन कंट्रोल में लाने के लिए उन्हें कड़े स्टेप्स लेने पड़ेंगे। तो ऐसी ही चीज़ें जो है यूरोपियन कंट्रीज़ में भी जो वहाँ के जो गवर्नर हैं और जो प्रेसिडेंट हैं अलग अलग कंट्रीज़ के, वो यही स्टेटमेंट्स कह रहे हैं। तो इससे ऐसा लगता है कि इकोनॉमिक स्लो डाउन फ़िलहाल आने के चांसेस हैं और इकोनॉमिक स्लो डाउन आने के चांसेस ऐसे बढ़ जाते हैं। अगर इंटरेस्ट रेट आप कंटिन्यूसली बढ़ाएंगे और एग्रेसिव स्टेटमेंट्स अगर आप बोलेंगे और साथ ही जो डिसीजन होंगे वो भी अगर एग्रेसिव होंगे तो उस केस में यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है क्रूड ऑयल में, क्योंकि इकोनॉमिक स्लो डाउन आने के, के जो खतरे हैं वो बढ़ जाते हैं। तो ये भी एक कारण रहा है जिसकी वजह से यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिली है। इसके अलावा यहाँ पर एक और चीज़ फ़िलहाल हो रही है और वो ये है कि गवर्नमेंट शटडाउन हो रहा है within next ten days United States में। उनकी अपनी इंटरनल पॉलिटिक्स की वजह से ऐसा हो रहा है। जो दोनों एक जो दोनों जो एक दूसरे के अपोजिट सरकारें हैं, वो आई एम सॉरी जो पार्टीज़ हैं एक दूसरे के अपोजिट, वो पार्टीज़ जो हैं जो उनकी पार्लियामेंट है उसके अंदर कुछ उनके अपने इश्यूज़ हैं टेक्निकल और उनके पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं जिनकी वजह से वो शटडाउन पर आ गए हैं। और गवर्नमेंट शटडाउन जब भी पहले हुआ है यूनाइटेड स्टेट्स में तो उसका इम्पैक्ट इकोनॉमी के ऊपर बहुत बुरा पड़ा है। और अब भी यही लग रहा है कि ये जो शटडाउन होगा इसकी वजह से काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट, नेगेटिव इम्पैक्ट इकोनॉमी के ऊपर पड़ सकता है। और जब इकोनॉमी के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है तो इसका मतलब है कि क्रूड ऑयल के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि इकोनॉमी में ही क्रूड ऑयल की डिमांड बढ़ती है। अगर वहाँ पर ही स्लो डाउन आ रहा है तो फिर क्रूड ऑयल की जो डिमांड है वो भी घट जाएगी और वो भी एक कारण है जिसकी वजह से ही नीचे की ओर को अभी फ़िलहाल जा रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा ऐसे सपोर्ट मिला है, लेकिन तीन घंटे तक ये लगातार नीचे को आया है। तो यहाँ पर एक और चीज़, अब यहाँ पर एक और चीज़ हुई है और वो है जो कि हमने आपको टेलीग्राम चैनल पर भी जिसका अपडेशन दे दिया है। और टेलीग्राम चैनल अगर आपने हमारा ज्वाइन नहीं किया तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे उस लिंक पे क्लिक कीजिए और जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उसे ज्वाइन कर लीजिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। वहाँ पे हम आपको लेटेस्ट अपडेट्स देते रहते हैं डाटा से रिलेटेड। तो उसमें हमें आ, मैंने आपको जो बेकर्स का जो यहाँ पर टोटल रिग और ऑयल रिग का डाटा आता है, ऑयल रिग काउंट और टोटल रिग काउंट, उनकी संख्या बढ़ गई है। अब उनकी संख्या अगर बढ़ गई है तो इसका मतलब ये है कि सप्लाई अब और ज़्यादा बढ़ेगी और अगर उनकी सप्लाई बढ़ेगी तो उसकी वजह से यहाँ पर क्रूड ऑयल में हमें थोड़ी बहुत गिरावट भी देखने को मिल सकती है। उसी तरीके से नेचुरल गैस में भी ऐसा ही है, तो नेचुरल गैस में भी जो है हमें थोड़ी सी गिरावट देखने को मिल सकती है। वहाँ पर भी जो टोटल रिग काउंट है वो बढ़ा है, तो वो चीज़ नेगेटिव भी है। हालांकि इम्पैक्ट हो सकता है कि अभी ना पड़े, लेकिन मंडे को उसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है हमें। तो यहाँ पर ये चीज़ें हैं जो कि इम्पैक्ट डाल रही हैं। और दोस्तों अगर आपने हमारा जो ये वीडियो है उसे अगर आपने अभी भी लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए, क्योंकि जब आप लाइक का बटन दबाते हैं तो उस केस में हमारा जो मोटिवेशन है वो और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। और साथ ही सब्सक्राइब भी कर दीजिए हमारे चैनल को अगर अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है। दोस्तों अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि क्या हमारे टारगेट रहेंगे। तो यहाँ पर ये जो लेवल है, इस लेवल को यानी कि सेवन फोर सेवन फोर को एक ग्रीन कैंडल की, वन आवर वाली ग्रीन कैंडल की यहाँ पर अगर क्लोजिंग आती है इससे ऊपर तो उसके बाद नेक्स्ट टारगेट हमारा रहेगा सेवन फोर नाइन थ्री का। और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट सेवन फाइव टू थ्री का रहेगा। और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट सेवन फाइव फोर एट और लास्ट यहाँ पर सेवन फाइव सेवन ज़ीरो का टारगेट हमारा रह सकता है। इसके बाद अगर ये और ऊपर जाता है तो आप इस रेसिस्टेंस लेवल को यहाँ पर इसे ब्रेक करने दें और उसके बाद आपके ऊपर की तरफ की एंट्री हो सकती है। जबकि डाउन साइड के लिए आप इस लेवल को ब्रेक होने दीजिए सेवन फोर फाइव वन के लेवल को। इसके नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट सेवन फोर ज़ीरो फोर का रहेगा। और इसके नीचे भी रेड कैंडल की क्लोजिंग अगर आती है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर एक ये आप देख सकते हैं कि पिवट है, ये लेवल रहेगा और ये है सेवन थ्री सेवन ज़ीरो का। और इसके नीचे भी रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट सेवन थ्री फोर ज़ीरो का रह सकता है। तो यह है क्रूड ऑयल में। अब हम USOIL की बात कर लेते हैं। तो USOIL में अगर आपने अभी भी फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन नहीं करा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, सबसे ऊपर आपको लिंक मिलेगा, उस पर लिंक पे क्लिक कर दीजिए और एक्सनेस पर अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर लीजिए। मल्टीनेशनल लेवल पर ये कंपनी काम करती है और बहुत सारी कंट्रीज़ में इनके अपने अलग अलग ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है। तो ये एक भरोसेमंद जो वेबसाइट है जिसे हम कह सकते हैं और मैं, मेरा भरोसा इसके ऊपर पहले से ही इसलिए है क्योंकि मैं काफ़ी सालों से इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसलिए मेरा जो भरोसा है वो काफ़ी ज़्यादा है इसके ऊपर और मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे बढ़िया बात यह है कि विड्रॉ जो होता है वो विद इन वन और टू आवर्स आपके अकाउंट में आ जाता है। तो बहुत ही बढ़िया सर्विसेज भी हैं, तो आप जल्दी से अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट एक्सनेस पर ओपन कर लीजिए। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं डाउन साइड के लिए। यहाँ पर ये लेवल है 89.71 का, इसके नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है वो रहेगा यहाँ पर ये लेवल, यानी कि 89.48 का लेवल। और इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट हमारा यहाँ पर 89.05 का रह सकता है। जबकि ऊपर के लिए यहाँ पर इस लेवल को ब्रेक होने दीजिए, ये लेवल है 90.03 का, इसके ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट ये रहेगा 90.30 का। और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट हमारा यहाँ पर 90.68 का रहेगा। और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट हमारा 91.18 का यहाँ पर रह सकता है। तो दोस्तों ये हमने आपको बताया जो क्रूड ऑयल और USOIL में हमारे जो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर रहेंगे उनके बारे में। तो I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को आपने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों जितना हो सके इस वीडियो को स्प्रेड कर दीजिए, क्योंकि स्प्रेड करने से नॉलेज भी बढ़ता है और हमारा मोटिवेशन भी। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, और ये वीडियोज़ आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई जा रही हैं। हम सभी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं हैं, तो ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से आप ज़रूर सलाह लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye and stay safe.